दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे England A women versus Australia A women's के बीच जो ODI मुकाबला खेला जाएगा या सेकेंड ODI मुकाबला। लेकिन ये मत समझना ये प्रैक्टिस मैच है, 10 से 15 प्लेयर एक टीम पे खेलते हुए नजर आएंगे, कोई भी कभी बल्लेबाजी के लिए और सारे के सारे गेंदबाज के तौर पे कोई भी कहीं गेंदबाजी कर सकता है, कोई नहीं भी कर सकता है। तो इसके लिए आपको तैयारी भी रहना, उसी प्रकार से इन्वेस्ट करना है, यानी कि मैच थोड़ा सा रिस्की तो है ही। बाकी बहुत सारे अच्छे मैच नहीं है, फिर भी मैं एक दो चाह रहा हूँ कवर करूँ, लेकिन आपको खुद से लगे तो एक दो चेंज जरूर कर लेना। वैसे टी ट्वेंटी खेला गया था England A women Australia A women's का, तो वो अच्छा गया था, दो मुकाबला हमने कवर किया था, तो उम्मीद करेंगे ये मुकाबला भी बेहतर जाए, लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिस के तौर पे खेला जाता है तो थोड़ा सा रिस्की तो हो जाता है। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का टीम मिलेगा, पिच रिपोर्ट, प्लेइंग 11, यानी कि सारा कुछ आपको टेलीग्राम चैनल पर ही प्रोवाइड किया जाता है। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं तो उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट फर्स्ट जो होता है उसी पे पिन किया गया होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे, यहाँ पर बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो मेरे भाई यहाँ पर बात करेंगे फर्स्ट ODI मुकाबला जो खेला जा चुका है उनके ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो एम डार के ऊपर आए टी विल्सन के साथ। देखो फिर बदलाव हो सकता है जी, वरे हमें एक गेंदबाज है, यहाँ पर इनको ऊपर बल्लेबाजी के लिए मिला, सड़सठ की इनिंग खेल गई, हो सकता है इनको काफ़ी नीचे भी भेजा जाए, तो ये बात आपको ध्यान रखना है। सी वेब एक रन, सी कनोक की बात किया आठ रन, इनके अलावा एन फालतुम जो कि बढ़िया विकेट कीपर है, थोड़ा नीचे आ रहे हैं लेकिन अपनी टीम का कैप्टनसी भी कर रहे हैं। टेस फ्लिंटॉफ की बात करें, ये गेंदबाजी भी करती है लेकिन गेंदबाजी इस मुकाबले में नहीं की। एम ब्राउन चार ओवर ही डाली, जो कि बढ़िया गेंदबाज है। इनके अलावा इस प्रकार से रही गेंदबाजी में देखा जाए आर गाय की बात करें तीन विकेट लेंगे। फर्स्ट गेंदबाजी करते पहले गेंदबाजी पे इंपॉर्टेंट रहेगा, सेकंड गेंदबाजी पे उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा जितना इन्होंने तीन विकेट लेकर दिखा रहे हैं। ई ग्रे की बात करें ठीक ठाक गेंदबाज है, पहले गेंदबाजी पे ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि डेथ में डालेगा। एम व्हीलर्स की बात की जाए, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया, स्पिन गेंदबाजी करते, करियर रिकॉर्ड जितना बढ़िया उतना बेहतर तो नहीं कर पाया, लेकिन फिर भी एक विकेट ले गए। ए डेविड रिचार्ड्स की बात करें चार से पाँच ओवर हमेशा ये डालती है, डेथ ओवर में भी एक दो ओवर डाल सकती है। वैसे बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करती है, तो कैप्टन वास का ये भी बेस्ट ऑप्शन रहेगा, लेकिन गेंदबाजी कन्फर्म नहीं है। एल स्मिथ की बात की जाए दस ओवर आठ ओवर नौ ओवर इस प्रकार टी ट्वेंटी में भी डाल रही थी, लेकिन कुछ खास इनका अभी हाल फिलहाल प्रदर्शन नहीं है। करियर रिकॉर्ड तो ठीक ठाक है, स्पिन गेंदबाजी करती है। के गोर्डन भी काफ़ी बढ़िया, दस ओवर डालेगा तो इंपॉर्टेंट है, वरना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। पिस फील्ड की बात की है, यहाँ पर देख सकते हो इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया, गेंदबाजी थोड़ा कम करवाता है लेकिन बल्लेबाजी अच्छा खासा कर लेता है। बाकी यहाँ से देखोगे तो बी स्मिथ यहाँ पर चौरासी, इनके अलावे पी शेफील्ड की बात की, इन्होंने यहाँ पर उनसठ का योगदान, साथ में एक विकेट लेके पार्ट टाइम गेंदबाजी। बी है रात की बात के काफ़ी बढ़िया, जब टी ट्वेंटी मुकाबला हो रहा था तो वहाँ पर जो था एल विनफील्ड वो काफ़ी इंटरनेशनल प्लेयर होके भी वो फ्लोप जा रही थी और ये बार बार बढ़िया प्रदर्शन कर रहे थे। तो इस प्रकार से रही जो नया नया चेंज भी आपको देखने को मिलेगा। जी वरेहम और ए वेलिंगटन, ए वेलिंगटन कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं, टी ट्वेंटी में भी दो विकेटें दो विकेटें हर मैच में ले गए, तो इंपॉर्टेंट ये रहेगा कैप्टन बीसी भी ट्राई कर सकते हो। टी वेलेमिक की बात किया, जीएल पे ट्राई करना और फर्स्ट गेंदबाजी पे जरूर ट्राई हम लोग करेंगे। एल चार्टले की बात की है, ये बिग बैश लीग जो होता है वहाँ पर इनका रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है, अच्छी इकोनॉमिक साथ गेंदबाजी करती है, तो इंपॉर्टेंट ये भी रहेगी। तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, सीधे कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए कॉम्बिनेशन देखते हैं। तो मेरे भाई कॉम्बिनेशन तो देखेंगे, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। अब दोस्तों बात आती है तीनों के तीनों विकेट कीपर बेस्ट है, अगर यदि ये खेला तो ये भी बेस्ट है। किन के साथ जाना चाहिए टॉस अपडेट के अनुसार मैं जाऊँगा, लेकिन जिनकी बल्लेबाजी थोड़ी सी ओपन के तौर पर आई एम डार के, तो मैं इनको फिलहाल के लिए पिक किया हूँ। टी विल्सन विकेट कीपरिंग कर रही है, साथ में ओपन आ रही है, हालांकि फर्स्ट मुकाबले में फ्लॉप गए, लेकिन उम्मीद है कि बेहतर करेगी। डी वेट सी वेब ये लोग भी बेहतर है, खेलेंगे तो देखेंगे। एम वॉक्सर लास्ट मुकाबला नहीं खेला, अगर यदि खेलती है तो इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि रिकॉर्ड बढ़िया है। सी नोट की बात की है, इनका रिकॉर्ड बढ़िया है, ऑलराउंडर के तौर पर ये डोमेस्टिक खेलती है, लेकिन यहाँ पर गेंदबाजी थोड़ा कम करवा रही है, फिर भी मैं इनको इंपॉर्टेंट मानता हूँ। बी स्मिथ की बात क्या है, स्पिन गेंदबाजी ये करती है, साथ में बल्लेबाजी काफ़ी बढ़िया करती है, लेकिन देखा जाए तो ये गेंदबाजी कुछ हाल फिलहाल देखा जाए नहीं कर रही है, तो बल्लेबाजी के तौर पे हम लोग पिक करें। कैप्टन भास के बारे में थोड़ा कम ही सोचे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। एक एफसी खेलेगा, ज़बरदस्त ऑलराउंडर है, आईपीएल खेल चुकी है, वुमेन आईपीएल, वहाँ पर बढ़िया किया तो इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी मैं यहाँ से हेदर ग्राम, ग्रेस हैरिस ये दोनों खेलेगा तो दोनों को पिक ही नहीं करेंगे, कैप्टन भास ही दे देंगे। तो नहीं खेला तो उनके ऊपर बात नहीं करेंगे। जीवर हम बढ़िया प्रदर्शन करके आ रही है। ए रिचर्डसन डेथ ओवर में भी डाल जाती है, बल्लेबाजी खास फॉर्म में है नहीं। इनके अलावे पी एस फील्ड की बात की जाए, इस फील्ड पार्ट टाइम गेंदबाजी तो कर लेती है, साथ में बल्लेबाजी ठीक ठाक करती है। ज़्यादा ज़्यादा मैंने गेंदबाज लेने का प्रयास किया, Jess Jonassen, Megan Schutt, F Davis, M Brown, S Glenn, ये लोग बड़े बड़े प्लेयर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। फिलहाल स्क्वाड बड़ा है, फिलहाल के लिए मैं अभी एक सेफ सटीक के तौर पे मैं अभी जा रहा हूँ, लेकिन ये हमारा फाइनल टीम बिल्कुल नहीं है, सौ परसेंट ये हमारा फाइनल टीम नहीं होगा, क्योंकि हमारे टीम पे टॉस के अनुसार बदलाव होगा, ये हंड्रेड परसेंट तय है। लेकिन फिर भी दोस्तों ये टीम सेव करके रख लो, सारा अपडेट टेलीग्राम पर दूंगा, वो टीम से आप लोगों को खेलना है। तो आशा करते हैं लक्ष्मी माँ, बिसरी माँ, ओल भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, सारे लोगों पे सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, इसी उम्मीद के साथ वीडियो को भी समाप्त करता हूँ।